Students, welcome to channel Maths Mint by Kamlesh. अभी मैं सॉल्व करूंगा क्लास टेन के लिए maths exercise 5.3 question 16 from NCERT book. Chapter है अरिथमेटिक प्रोग्रेशन मीन्स एपी। क्वेश्चन है a sum of rupees 700 is to be used to give 7 cash prizes to a student of a school for their overall academic performance. 700 rupees है स्कूल के पास, जिसको 7 स्टूडेंट्स में इसको कैश प्राइज में डिवाइड करना है, डिस्ट्रीब्यूट करना है उसके मेरिट के हिसाब से। जो फर्स्ट प्राइज होगा उसको ज़्यादा मिलेगा, सेकेंड प्राइज को कम मिलेगा। लेकिन इसमें कंडीशन है if each prize is rupees twenty less than its preceding prize. पहला प्राइज जो होगा उसके बाद वाला प्राइस ट्वेंटी रुपीज़ लेस होगा। मान लीजिए कि पहला प्राइस किसी का हंड्रेड रुपीज़ है तो नेक्स्ट वाले को मिलेगा एटी रुपीज़, उसके नेक्स्ट वाले को मिलेगा सिक्सटी रुपीज़। मीन्स पहले प्राइस से हमेशा ट्वेंटी रुपीज़ नेक्स्ट प्राइस को कम मिलेगा। ठीक है, तो कह रहा है find the value of each of the prize, तो ईच प्राइस का वैल्यू फाइंड कीजिए। तो कह रहा है क्वेश्चन में जो फर्स्ट प्राइज मान लेते हैं इसको, let first prize is equal to x. पहला आदमी को कितना मिलता है जो टॉप है, नंबर वन पर है, उसको क्या मिलता है रैंकिंग में जो फर्स्ट पर है उसको एक्स मिला, तो सेकेंड प्राइज कितना हो जाएगा, ट्वेंटी कम मिलता है, तो x minus twenty. Third prize क्या हो जाएगा, जो सेकेंड को मिलता है उससे ट्वेंटी कम, तो x minus twenty minus twenty. Second first को मिला एक्स, सेकेंड को मिला एक्स माइनस ट्वेंटी, थर्ड को मिला एक्स माइनस ट्वेंटी से ट्वेंटी कम, तो ये हो गया एक्स माइनस फोर्टी। ठीक है, तो प्राइजेस गिवन क्या हो गया, प्राइजेस गिवन हो गया एक्स, दूसरे को मिला एक्स माइनस ट्वेंटी, तीसरे को मिला x minus forty and so on, इसी तरह सेवन आदमी को मिला। ठीक है, तो अब इसमें हम क्या देखते हैं, ये एक एपी फॉर्म कर गया, this forms an AP, ये एक एपी फॉर्म कर दिया, x, x minus twenty, x minus forty, अगला होगा एक्स माइनस सिक्सटी, इस तरह से। तो नाउ इसमें हम क्या पाए, फर्स्ट टर्म है एक्स, तो ए हो गया कितना, एक्स हो गया, कॉमन डिफरेंस डी कितना हो गया, सेकेंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को माइनस करेंगे, सेकेंड टर्म है x minus twenty minus x, ठीक है, x plus x minus cancel हो गया, तो ये हो गया माइनस ट्वेंटी, तो डी हो गया माइनस ट्वेंटी।
कितने आदमी में बांटना है, सेवन आदमी में बांटना है, तो यहाँ ये सेवन टर्म तक जाएगा, तो एन हो गया कितना, सेवन, एंड टोटल प्राइस कितना है सेवन हंड्रेड, तो प्राइस का सम कितना होगा सेवन हंड्रेड, तो इसलिए sum of nth term S N हो गया सेवन हंड्रेड। ठीक है, अब एस एन का फॉर्मूला मेरे पास है, उससे हम निकालेंगे। We know that S N equal to क्या होता है, N by two, two A plus N minus one into D. ये एस एन का फॉर्मूला है, इसी में सभी वैल्यू जो हम निकाल चुके हैं ऊपर उसको डाल देंगे। एस एन सेवन हंड्रेड, एन कितना है सेवन, तो seven by two, two A कितना है एक्स है तो एक्स डाल दिया, प्लस एन कितना है सेवन, तो सेवन माइनस वन डी है इंटू माइनस ट्वेंटी। ठीक है, अब seven hundred into two by seven हो जाएगा, इसके साथ मल्टीप्लाई है, इधर इस साइड लाएंगे तो मल्टीप्लाई का डिवाइड हो जाएगा, तो टू बाई सेवन हो गया equal to two x, seven minus one हो गया सिक्स इंटू माइनस ट्वेंटी। ठीक है, सेवन हंड्रेड सेवन बाई टू को इस साइड लाएंगे, टू बाई सेवन हो गया, टू एक्स हो गया, सेवन में से वन गया सिक्स हुआ, माइनस ट्वेंटी से मल्टीप्लाई हुआ, ये कैंसिल हो गया, ये हंड्रेड हो गया, तो ये हो गया टू हंड्रेड, ये हो गया टू एक्स माइनस और प्लस माइनस सिक्स ट्वेंटी मल्टीप्लाई करेंगे, ये हो जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी। ठीक है, अब टू हंड्रेड में इसको इधर लाएंगे, माइनस वन हंड्रेड ट्वेंटी को इस साइड आने से प्लस हो जाएगा, वन हंड्रेड ट्वेंटी इधर रह गया टू एक्स, तो अब ये हो गया three hundred twenty, two hundred plus one hundred twenty, three hundred twenty is equal to two x. Two को इधर लाएंगे, मल्टीप्लाई है, डिवाइड हो जाएगा, three hundred twenty divided by two is equal to x, ये कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा वन हंड्रेड सिक्सटी, इसलिए x is equal to rupees one hundred sixty, that is first prize. ठीक है, एक्स को हमने फर्स्ट प्राइज माना था, इसलिए एक्स हो गया फर्स्ट प्राइज वन हंड्रेड सिक्सटी। अब फर्स्ट प्राइज लिख देंगे, फर्स्ट प्राइज कितना हो गया one hundred sixty rupees. Second prize हो गया ट्वेंटी माइनस कर देंगे क्योंकि पहले प्राइस से नेक्स्ट प्राइस ट्वेंटी रुपीज़ कम होता है, तो ये रुपीज़ हो गया वन हंड्रेड फोर्टी। थर्ड प्राइज हो गया, इसमें ट्वेंटी माइनस कर देंगे, rupees one hundred twenty. Fourth prize हो गया, इसमें ट्वेंटी माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा rupees one hundred. Fifth prize हो जाएगा, इसमें फिर ट्वेंटी माइनस करेंगे, एट्टी हो गया। सिक्स्थ प्राइज हो गया, रुपीज़ सिक्सटी और सेवेंथ प्राइज सेवन लड़के में बांटना है, सेवेंथ प्राइज लास्ट प्राइज हो गया कितना, रुपीज़ फोर्टी। यही इसका आंसर हो गया। अगर सभी प्राइज को जोड़ देंगे तो टोटल प्राइज गिवन कितना हो गया, तो ये सबको टोटल करेंगे तो ये हो जाएगा रुपीज़ सेवन हंड्रेड, जो हमारे पास क्वेश्चन में दिया हुआ कि सेवन हंड्रेड रुपीज़ को डिस्ट्रीब्यूट करना है सेवन स्टूडेंट्स में, तो ये डिस्ट्रीब्यूशन हो गया और ये टोटल प्राइस हो गया। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फ्रेंड्स में शेयर करें, चैनल को थोड़ा सपोर्ट करें। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में डालें, मैं इसका जवाब दूंगा। थैंक्स।